नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक छोटे DOME Tweeter के बारे में। दोस्तों, इस Twitter को आप अपनी गाड़ी या फिर आप अपने छोटे या बड़े किसी भी एम्पलीफायर या फिर होम थिएटर वगैरह में आसानी से लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। देखिए दोस्तों, ये मेरे पास में Twitter है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जेएसबी कंपनी का है। और दोस्तों, इस Twitter को आप अपने बड़े आठ या दस इंच के speaker के साथ लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। इसको लगाने का तरीका बहुत ही आसान है, आप इसको किसी भी आउटपुट के साथ लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इसको रिटेल में ख़रीदते हैं तो इसका प्राइस आपको तकरीबन सौ रुपये के आसपास देना होगा, लेकिन अगर आप इसे होलसेल शॉप से लेते हैं तो फिर ये आपको साठ से पैंसठ रुपये में आराम से मिल जाते हैं। और दोस्तों, इसके साथ ही मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए इसमें दो का सेट होता है, इसमें दो Twitter लगे होते हैं। और दोस्तों, आप इनको बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। आप इसको हर तरह के इसमें जो है वो ऑप्शन दिए हुए होते हैं। Twitter अच्छी तरह से निकाल लिए हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूं कि ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी के Twitter हैं। इस पर ये लोहे की जाली लगी है ताकि इसमें कुछ टच ना हो। और दोस्तों, एक छोटी सी इसके साथ वायर होती है। दोस्तों, ये इसका एक टेप होता है जिसको कि आप इस साइड से छुटाकर और इस साइड से भी आप इसको कहीं पर भी आसानी से इस तरीके से दीवार पर या फिर आप अपने होम थिएटर या फिर छोटे बड़े बॉक्स पर आसानी से चिपका सकते हैं। देखिए, ये एक इसका सॉकेट है जिसमें इसको लगाया जाता है। आप इसको एक ड्रिल के मदद से भी आप दीवार पर इसको लगा सकते हैं इस स्क्रू से, और इसके बाद आप इस तरह से इसको आसानी से अपनी दीवार पर भी रख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है इस तरह से। देखिए दोस्तों, ये इसकी लीट है, काफ़ी लंबी लीट होती है। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आप इसको डायरेक्ट speaker के साथ जॉइंट करते हैं तो ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं, इनमें ये थोड़ी दिक्कत आती है। दोस्तों, इसकी लाइफ को आप अगर बढ़ाना चाहते हैं तो फिर आपको इसमें एक कैपेसिटर लगाना होता है, जिसकी वजह से इसकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा हो जाती है और ये सालों साल चलते हैं, ख़राब भी नहीं होते हैं। दोस्तों, इसमें कैपेसिटर को किस तरह से लगाते हैं और इसकी साउंड कैसी होती है, ये सब मैं आपको speaker की आने वाली नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, इसके साथ ही मैं आपको इसकी साउंड भी सुनाऊंगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर सेलेक्ट कर लें। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।